Hello बच्चों, कैसे हैं? Welcome to KKS Physics channel. Electrostatics JEE NEET series में नेक्स्ट टॉपिक है अपना self energy of uniformly charged non conducting sphere. देखो, इससे पहले वाले टॉपिक में हमने बात की थी बच्चों self energy of a charged conducting sphere. तो जिन्होंने वो लेक्चर नहीं देखा है पहले वो वीडियो लेक्चर देख लें तो आपको समझने में और आसानी होगी। पिछले वाले लेक्चर में हमने बताया था कि Self Energy क्या होती है। उसमें हमने बताया था कि किसी भी सिस्टम को जब चार्ज करना पड़ता है, जब किसी सिस्टम को हम चार्ज करते हैं तो एक्सटर्नल एजेंट को फील्ड के अगेंस्ट जो वर्क करना पड़ता है वो वर्क उस सिस्टम की एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो जाता है। ठीक है नी? सिस्टम को चार्ज करने में एक्सटर्नल एजेंट फील्ड के अगेंस्ट जो वर्क करेगा वो वर्क उस सिस्टम की इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो जाता है। ये हमने पिछले वीडियो लेक्चर में पढ़ा था। ठीक है, साथ ही ये भी पढ़ा था कि जो एनर्जी स्टोर होती है वो कहाँ होती है, वो वहाँ होती है जहाँ उस सिस्टम का फील्ड एग्जिस्ट करता है। ठीक है, उस सिस्टम का जो इलेक्ट्रिक फील्ड है जहाँ पर होगा, जिस वॉल्यूम में होगा, उस वॉल्यूम में वो एनर्जी क्या रहेगी, स्टोर रहेगी। मतलब Self Energy यदि हमको निकालनी है, यू अगर हमको निकालनी है तो हमें पहले वर्क डन निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा बच्चों? वर्क डन निकालना पड़ेगा। मतलब इस सिस्टम को, इस नॉन कंडक्टिंग स्फीयर को चार्ज करने में जो वर्क करना पड़ेगा हम वो निकालेंगे सबसे पहले। तो देखो वो वर्क कैसे निकालें, क्या गिवन है अपने को, हमको एक नॉन कंडक्टिंग स्फीयर दिया हुआ है जिसकी रेडियस कितनी है, कैपिटल आर, और उसको हम कितना चार्ज कर रहे हैं, कैपिटल क्यू चार्ज दे रहे हैं। ठीक है, इसको हमने यूनिफॉर्मली चार्ज किया है। ठीक है, तो ये तो चार्ज कर रखा है। तो समझने के लिए बच्चों हम क्या करते हैं, इस चार्ज को यहाँ से वापस हटा देते हैं। ठीक है, तो चार्ज को प्लीज़ हटाइए। हाँ, हमने चार्ज को हटा दिया बच्चों। अब हम इसको धीरे धीरे चार्ज करेंगे, यूनिफॉर्मली चार्ज करना है हमको। ठीक है, चार्ज कैसे करेंगे, इनफाइनाइट से हम चार्ज लाते जाएंगे, D Q D Q charge लाएंगे, इनफाइनाइट से डी क्यू चार्ज उठा के लाए, यहाँ रख दिया, सेंटर से चार्ज करना शुरू करते हैं। ठीक है नहीं, कंडक्टिंग स्फीयर में चीज़ अलग थी बच्चों, वहाँ पर हमको सरफेस तक चार्ज लाना था और वो अपने आप डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसमें, इस कारण यहाँ पर हमें इसको पूरी तरीके से यूनिफॉर्मली चार्ज करना पड़ेगा। तो इनफाइनाइट से हम चार्ज लाएंगे और सबसे पहले सेंटर पे रखेंगे, यहाँ से चार्ज उठा के मैंने यहाँ रख दिया। ठीक है, डी क्यू चार्ज, ऐसे मैं डी क्यू चार्ज लाता जाऊंगा और यहाँ पर इसके चारों तरफ अरेंज करता जाऊंगा। हम इसको यूनिफॉर्मली चार्ज कर रहे हैं बच्चों। ठीक है, तो मान लो मैंने इसको इतना चार्ज कर दिया, ठीक है, इतने इतने स्पीयर तक मैंने इसको चार्ज कर दिया।
और मान लो यहां तक मैंने इसको कितना चार्ज दे दिया है, स्मॉल क्यू। देना मुझे कितना है, कैपिटल क्यू। यहां तक मैं कितना चार्ज कर चुका इसको, स्मॉल क्यू, ठीक है। इस छोटे वाले स्फीयर की रेडियस में मान लेता हूं बच्चों स्मॉल are, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, वापस इनफाइनाइट से डी क्यू चार्ज लेकर आऊंगा। अब मुझे चारों तरफ इसको डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा खुद को, तो मैं एक छोटी सी लेयर बना देता हूं बच्चों, समझने के लिए थोड़ी अपन मोटी लेयर बना रहे हैं। मतलब वो डी क्यू चार्ज जो मैं लेकर आया वो मैंने इस लेयर में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। ये जो शेडेड रीजन दिख रहा है आपको, इस पूरे रीजन में हमने कितना चार्ज दिया है, डी क्यू चार्ज दिया है, ठीक है। शेडेड रीजन में जो चार्ज दिया है वो कितना है, डी क्यू है। ये डी क्यू चार्ज लाने पर इस स्पीयर की रेडियस में कितना इंक्रीमेंट हो गया बच्चों, सपोज करो ये डी आर का इंक्रीमेंट हो गया, ठीक है। ये कितना है, डी आर। क्या किया हमने, इनफाइनाइट से चार्ज लाए और सेंटर से इसको यूनिफॉर्मली चार्ज करना शुरू किया। सपोज करो किसी टाइम पर स्फीयर की रेडियस कितनी हो चुकी है, स्मॉल are, और तब तक हम कितना चार्ज कर चुके हैं, स्मॉल क्यू। उसके बाद हमने डी क्यू चार्ज लिया और इसको इस शेडेड रीजन में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, जिसकी थिकनेस कितनी है, डी आर। क्लियर। तो इस डी क्यू चार्ज को लाने में कितना वर्क करना पड़ रहा है पहले वो निकाल लेते हैं, फिर उसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो हमारे पास टोटल वर्क आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम निकाल रहे हैं work done in bringing D Q charge from infinity to this point. तो इसको हम लिख लेते हैं बच्चों डी डब्ल्यू। वर्क कैसे निकालते हैं, हमने पढ़ा है, चार्ज जिसको हम लेके आ रहे हैं मल्टीप्लाई बाय पोटेंशियल, जहां पर हम उसको लेके आ रहे हैं वहां पर पोटेंशियल कितना है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कितना है। तो पुटिंग we की जगह क्या लिख सकता हूं बता सकते हो, चार्ज को यहां पर लेके आए तो ये इस स्पीयर की सरफेस हो गई, छोटे वाले स्पीयर की क्या हो गई, सरफेस, और सरफेस पे पोटेंशियल क्या होता है, के क्यू बाई are. तो K Q by R, R मतलब रेडियस ऑफ the sphere. इस छोटे वाले स्पीयर की सरफेस पर लेकर आए ना अपन, तो इस छोटे वाले स्पीयर की रेडियस रख दी K Q by small R. तो यहाँ वैल्यू पुट कर दो, D W is equal to D Q multiply by K Q by small R, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इस डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन कर देते हैं, ठीक है। तो हमारे पास इस पूरे नॉन कंडक्टिंग स्फीयर को चार्ज करने का वर्क आ जाएगा। तो टोटल वर्क डन कितना हो जाएगा, Total work done W is equal to integration of dW, W is equal to constant तो बाहर निकाल लो। अब देखो कांस्टेंट यहाँ पर केवल K है, Q dQ by R, क्योंकि जैसे जैसे हम इस स्फीयर को चार्ज कर रहे हैं वैसे वैसे इस चार्जिंग पोर्शन वाले स्फीयर की रेडियस भी इंक्रीज होती जा रही है और ये चार्ज भी इंक्रीज होता जा रहा है। ठीक है, तो अब यहाँ पे इंटीग्रेशन करने के लिए हमें इस Q को पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब बच्चों इंटीग्रेशन करने के लिए हमें इस Q को वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम इसको यूनिफॉर्मली चार्ज कर रहे हैं, चार्ज पूरा वॉल्यूम में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। देखो इस पूरे वॉल्यूम को क्या किया, चार्ज कर चुके ना आप अपन, इस पूरे वॉल्यूम को चार्ज कर चुके हैं और यूनिफॉर्मली चार्ज किया है, तो जो चार्ज डेंसिटी है वो कांस्टेंट है। मान लो इस पूरे नॉन कंडक्टिंग स्फीयर की वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी कितनी है बच्चों, रो। ठीक है नहीं है, तो हमें इस क्यू को रो में कन्वर्ट करना है। वो कैसे करें, हम ये तो जानते ही हैं बच्चों चार्ज क्या होता है। चार्ज होता है बच्चों volume charge density multiply by volume. ठीक है, इस फॉर्मूले से अपन Q को रो में कन्वर्ट कर देंगे। तो Q is equal to rho into, अब देखो वॉल्यूम क्या रखना है अपने को, Q क्या है, इस छोटे वाले स्फीयर का चार्ज है, तो हमें इस चार्ज को छोटे वाले स्फीयर के वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करना है। इस छोटे वाले स्फीयर का वॉल्यूम कितना है, four by three pi small r cube, four by three pi small r cube. ठीक है, तो Q की जगह तो ये रखेंगे, इस Q की जगह ये रख देंगे। ठीक है, अब dQ को भी चेंज करना है, and dQ is equal to, dQ को भी त-, वही तरीका है, volume charge density multiply by volume, volume charge density multiply by volume. तो dQ is equal to हो जाएगा रो मल्टीप्लाई बाय वॉल्यूम किसका, अब देखो जो dQ charge है वो केवल इस शेडेड रीजन में है। ठीक है, तो हमें शेडेड रीजन का वॉल्यूम रखना है। ठीक है, वॉल्यूम कैसे रखें, एरिया, इसका एरिया कितना है फोर पाई आर स्क्वायर और thickness d r, area into thickness. ठीक है, एरिया तो हो गया फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है, और थिकनेस कितनी हो गई डी आर। तो हमें Q की जगह तो ये पुट करना है और dQ की जगह ये पुट करना है यहां पर। ठीक है, putting these values, W is equal to क्या हो जाएगा बच्चों, K इंटीग्रेशन Q की जगह क्या रखना है अपने को, rho multiply by four by three pi r cube multiply by d Q की जगह क्या रखना है अपने को, rho multiply by four pi r square d r, और अपॉन में क्या है बच्चों, स्मॉल are. मतलब हमने पूरी जो टर्म है वो आर की फॉर्म में लिख ली। तो हमें लिमिट देखो इंटीग्रेशन किसके रेस्पेक्ट में करना है अब, आर के रेस्पेक्ट में, तो लिमिट किस फॉर्म में लगेगी, आर की फॉर्म में। तो लिमिट कैसे लगाएंगे, सेंटर से यहां तक चार्ज किया तो जीरो से कैपिटल आर इसकी लिमिट लग जाएगी, ठीक है। तो जीरो से कैपिटल आर तक इसकी लिमिट लगा देते हैं। अब जो कांस्टेंट है बच्चों उनको बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। कांस्टेंट क्या है, फोर बाई थ्री पाई, इधर फोर बाई और रो भी कांस्टेंट है, तो ये हो जाएगा बच्चों रो स्क्वायर और के है ही बाहर, और ये फोर पाई और four pi sixteen pi square हो जाएगा, और अपॉन थ्री है तो ये हो गया थ्री। अंदर क्या बचा, आर की पावर थ्री, आर की पावर टू, आर की पावर फाइव, डिवाइड किया किसका, आर का, तो आर की power four d r, limit zero to r. Clear? Constant बाहर आ गए और अंदर वाले जो भी टर्म थी उसको सॉल्व कर लिया अपन। इसका इंटीग्रेशन करना है अब, तो W is equal to क्या हो जाएगा, rho square K sixteen pi square three, R की पावर फोर का इंटीग्रेशन हो जाएगा आर की power five upon five, zero to capital R, ठीक है। अब यहां कर लेते हैं, W is equal to क्या हो जाएगा बच्चों, rho square K sixteen pi square by three, और जब लिमिट पुट करेंगे तो अपर लिमिट कैपिटल आर की power five by five, clear, lower limit zero हो जाएगी, ठीक है। ये चीज आई, लेकिन हमको जो फॉर्मूला बनाना है बच्चों वो क्यू की फॉर्म में बनाना है। रो हमने बाद में अज्यूम किया है तो हम क्यू की फॉर्म में बना देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। वापस रो की जगह क्या पुट कर दो, putting rho is equal to, rho is equal to क्या हो जाएगा, कैपिटल क्यू बाय वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूम किसका, पूरे स्फीयर का, क्योंकि हमने चार्ज पूरे स्फीयर का ले लिया तो वॉल्यूम पूरे स्फीयर का लेंगे, four by three pi capital R cube, ये पुट करेंगे यहाँ पर, ठीक है। <clears throat> तो ये हो जाएगा W is equal to, rho का स्क्वायर है देखो बच्चों, तो Q square upon sixteen pi square R की पावर सिक्स और थ्री का स्क्वायर नाइन ऊपर चला जाएगा, ठीक है, बाकी जो है उसको ऐसे कैसे लिख दीजिए आप। के है 16 पाई स्क्वायर है, नीचे 3 भी है और इधर आर की पावर फाइव अपॉन फाइव है। क्लियर? तो जो कट रहा है उसको काट दो। 16 pi square, 16 pi square cancel, R की पावर 5, आर की पावर 6, तो एक आर बच गया। इधर अपने पास हो गया 3 और ये 9, तो 3 3 जा 9। तो W is equal to क्या हो गया, अब उधर लिख देते हैं बच्चों, है ना। तो W is equal to क्या हो गया, three K Q square, three K Q square by five R. ठीक है, इतना वर्क करना पड़ेगा इस नॉन कंडक्टिंग स्फीयर को यूनिफॉर्मली चार्ज करने के लिए। और जैसा कि हम जानते हैं ये वर्क ही किस में कन्वर्ट हो जाएगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में, because W is equal to U, therefore U is equal to three K Q square by five R. ये इसका बच्चों फाइनल फॉर्मूला हो गया। हमको फॉर्मूला ही याद करना है, ठीक है। एक non conducting uniformly charged sphere की सेल्फ एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, three K Q square by five R. Clear? तो सेल्फ एनर्जी पर बेस्ड क्वेश्चंस अपन अगले वीडियो लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। Thank you.